तो कैसे हो गई बच्चो सब बढ़िया चल तो जैसा कि आप लोग जानते हैं उत्राखंड लॉक्टाउं क्लासे सभी बन और फाइन क्लासे सभी बन हो चुकी है अब जितनी भी आप लोग की क्लास चलेगी जब तक हमारे पास को नेक्स अपडेट नहीं आता है तब तक आप दो दिन के बाद में हमारा ओन प्लेट्फॉर्म है ओन हमारा प्लेयर एकस लेड जो है उस पर हम आपको सिफ्ट कर लेगे अब बागी काम वहां करेंगे बहुत बढ़िया दरीवे से करेंगे बहुत अच्छा अरिमेंट आपको बिलिए हम लोगों ने किया है मजा आने मार के बाद हम लोगोंने वेव ऑप्टिक्स बढ़े आए उस वेव के अंदर और अर्मोस्ट सारी बात हैं लोगोंने कब्रभ कर लिए हैं लोगोंने सेंदिंग वेव और्गैन बाइप इन सब के सवाल आप लोगों करवाया थे मेरे आपको याँद है आज हम आपने लास् व कि अपर आजाते है आपको लास्टीं को निंगे उसे अमिलों से अम्लों डिसकस करेंगे तो आज का जो हमारे टॉपिक है इसुदेंट्स वह है डॉप्ला एफेक्ट के साथ थोड़ा सा बीड्स के बारे इंपी जाने कि बीड्स किया होती है नमबर ओफ बीड्स को किसी नही अब योँ बात करने वाले हैं आप सबसे पहले डॉपल एक्ट के बादें है तो डॉपल एक्ट क्या है देखो डॉपल एक्ट के अंदर टीन की लिए बड़ी में वी वो क्या के आपको बताता हूं अब नमबर वन तो जिसके अंदर से साउंड की वेड प्रॉपलेट लिए यानि निकलती है नमबर टू ऑपसरवर यानि लिसनर जो साउंड को सुनता है ठीक है और नमबर तीन जो सबसे इंपॉर्टन फेक्टर है जिसके ऊपर सारा खेल दानों बता रहा है ठीक है उसे अद लोग सुन रहा है तो आप लिसनर है और में जो साउंड प्रॉपेगेट करके आ रही है यह काफी इंपॉर्टन पार्ट इसके अंदर ले करने वाने लिए ठीक है अब डॉपलर इफेक्ट कहता क्या है डॉपलर इफेक्ट ही कहता है कि अगर सोर्स यानि मैं लिसनर यानि अगर कि उले कि अग wires करते हैं और कि अन्यार को कि मतने दो Cake के करने में रिसे दोलजनिय ए तो तो है जितनी में फिरक्वेंसीजिजिए से को बुनोगा उतनी frequency तुम में कभी भी सुनाइ नहीं देगी जिस frequency से मैं बुलूँगा ये कहलाएंगी रेयल frequency और जो frequency आप नोखों को सुनाइन देने वादी है इस frequency को हुम कहेंगे apparent frequency गाने में real frequency और apparent frequency के बीच में a relation बनाफ हम ये पहुत आई ऑफ्ति आप में जरूर सॉंद करना है मेंस के लिए भी और शुक्ति यह काफी नौ टिंच है सबसे पहदे हम बात करना है सुदेंस यह माले लेक्ट इस डाखन लेख पास है मैंने माना कि यह हमारे पास को हैं observer, यानि listener ठीक है, यह हमारे पास में listener यह observer है, observer, ठीक, अच्छा, sound की जो direction होती है, वो हमेशा source से निकल कर towards the observer होती है, student, sound हमेशा source से निकल कर observer की तरफ चलेगी, मैंने माना कि sound की जो speeder को small b है, source हमारे इस direction में move कर रहा है, observer हमारे इस direction में move कर रहा है, view space जो frequency source के अंपर से निकलती है, यह है f, और जो frequency इस observer को सुनाई पढ़ती है, यह है f dash, हमें दोनों के पीच में relation बनाना है, e तो हमारा observer है, यह कि इस frequency सुन रहा होगा, बड़ा आसा formula है, जिसे हम तो apply करने माने है, देखे, formula क्या है, थोड़ा आप उभ्यान से देखे, तो फॉर्मूला है हमारे पास में, f dash is equal to f, यह तो लगाना है, हमेशा आपको भ्यान रखेंगे कि नीचे की तरफ आएगा source का data with respect to sound, और उपर की तरफ आएगा observer का data with respect to sound, आसान ने में अगर मैं आपको रूस एक कफ हूं, तो आपको यह देखो, वी यानि sound की speed, जो हमेशा observer की तरफ जाएगी, वी यानि observer की speed, देखो, दोनों की direction एक दूसरे के opposite है, तो direction opposite है, तो direction opposite होने ही बजाएगे, जो आप related velocity का concept रभाएंगे, तो यह बजाएगा V plus V, दोनों के direction opposite है, पर सालाज बजाएगा आपको से नहां फोकस कोई, V plus V, ठीक है, नमबर बजाएगे, अब आप देखो sound इसरफ propagate कर रहीं, और source भी अब बजाएगा दोनों के direction सेम है, तो नीचे की तरफ बादे आएगा V minus, देखो, यह V है, यह V है, यह V है, दोनों के direction सेम, तो minus, यह V है, यह वियो हैं, दोनों के डारेक्शन अपोजेट तो प्लस, अब मेरी दो बादे आपको लाद रहे हैं, पहली बाद, ऊपर अब्सरवर आप, नीचे सुछ सकते, रिलेटिब स्पीर अधीर ही है, साउंड की स्पीर के साथ, जैसे ही इन दोनों के डारेक्शन अपोजेट तो इसकी और इसकी डारेक्शन सेम, तो माइनस, इतनी फ्रिक्वेंसी इस अब्सरवर को सुनाई पढ़ रहे होगी, अब आपकी देखो, डिनॉमिन इंटर में माइनस आता है, यानि यह वैजी चोटी बन भी है, एफ के कमतारिशन में, तो मैं यह कमगा, कि जितनी फ्रिक्व मारे में जोती सेम, यह चाहिए, अब उनके सेटिंदेशन के अंगले हांते हैं, चैरि। इक सेकिंद इंटिंजं क्या हैं और समाथिक्लियम्ष में ? यह सूर्स सूर्स पुप कर रहा है इस राक्षन गृसन, तो सारे बढ़़ कि डारष्ण श्वरसा और मंडेर अच्स है ? ल क्या हो对 मünनद में साउंद यहां से निकली और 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 व्यवर की तरफ जाती है तो साउंद की वोह ब्योब है अब हम लोगोंने लेट किया, माना कि जो real frequency है, वो f है, जो real frequency है, वो f है, देख्थे हैं कि observer को किती frequency सुनाई पड़ेगी, observer को frequency सुनाई पड़ेगी, उसे हम नाम देंगी f dash, f dash means apparent frequency, तो देख्थे हैं, apparent frequency कितनी होगी, so हम लोग लिखने माले है, f dash is equal to f, f dash is equal to f, अपॉन मे लेटने हैं कि क्या आने माला है, मैंने आप सकाता है कि upon में रहेगा source का data, उपर रहेगा observer का data, आसान लेटने के समझने का परियास करिए, v इस direction, v s इस direction, दोनुं की direction same, so v minus v s, okay, अब आजाते हैं उपर की द्रबा, numerator की द्रबाय आते है, v and v, दोनुं की directions, अगर दोनुं क तो ऊपर आजाएगा v minus v u, तो ये condition हमारी बनने वाली है, इतनी frequency, इस situation में इस observer को सुनानी पढ़ रही होगी, अभी तक मैंने आपके सामने doctor effect की मांत दो conditions बनाई है, आपके सामने हैं, आपके सामने हैं, आपके अच्छे तर्बिकेस समझ सबते हैं, याद करना है, फोकस क आपके सामने है, रटा नहीं है, ठीके, ओके, next, चली बढ़ते हैं, आपके, situation नमर 3, जेको third situation क्या है, इस situation क्या है, प्रटार करते हैं, मजा नहीं आए, बल्ली मेरी से करना दिखा लेगे, तुम लोग को समझ ना चाहिए, नमर 3 बढ़ते हैं, ठीके, नमर 3 situation क्या है, ये माना माले पासने source, माना की source मूँ करना है, इस direction, वी ये सिस, ठीके है, हम लोगों दे माना की, यहां कहीं को है, just a second, hello, अजी, अच्छ, ठीके, ठीके सर्, तो आपको सर्, रेजिस्ट्रेशन करते हैं, तो इसकी उट्पर ही आना पड़ेगा ये ओनाना पड़ेगा, तो आप एकां कहिए, आपको, मैं आपको एक नमर रेजिसा हूँ, आप उसको, पीटियम से अपनी, फीस्ट्रांस कर सकते हैं, मतलब तो आप इकां करियें, तो मेरे नमर में आपने जहाँ ड़ेट करा रहा है ना आप को लबा इसाँ अच्छ, क्या ना में समय चर्था है, ओ ओ ओ ऊशीय और मिशे की बात पर याँ ठीके, आप फड़ोशी में इसमने, आप फड़ोशी इसाँ अधाने, आप अच्छ, ठीके कोई बाते हैं थे रहां है सवल्य सथ कि डबल गेट की थे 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 देखिए कि जी सब्सक्राइब है है तो वापस रजाते हैं नहीं है यह उम्हारा सोर्स हो गया इस डारेक्शन पर आप इस देखिए माना की ऑपसरीबन की स्पीड इस तरह है यह ओबसरवर माना की ओबसरवर इदर करहा है वीयो स्पील से Grade है हम लोगोने जार्ट किया कि यह रहा सтории इस निकलती है वह है f और जो cndh से सुमाई पढ़कती है penn cm इस तरीके से प्राप्रम को हमें सब्सक्राइब करते हैं यह यह हमारे पास में लिसनर है सुनने वाले की स्पीरिस डारेक्शन में है और यह है विए स्पीरिस प्राब्रम को शेयर। इस बार हमारा की सार्वक्शन में में लिसनर है सुनने की सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं यह source अभा उब्सक्राइब, sound हमेशा source से निखलकर observer की तरफ जाएगी यानि sound की डारेक्शन नहीं रहने बादे है, students sound की डारेक्शन विदिया हमारी प्रेटने बादे है sound किस डारेक्शन में जाने मादे है, observer इदर आखा है, sound इस डारेक्शन में जाएगी विए झान घरा है, सब्सक्राइब यानि अगरे विए इसके डारेक्शन में इसका कॉंपोनेट ड्रेक्शन की डारेक्शन की कारूं अगर यह वारे पास धिसी कॉंपोनेट्ट अगर नाइक्ट यू थान से देखें यह इन्गल है, यह अमारा 90 ded है यह एंकल है हमारे पास में यह एंकल हमारे पास में 90 तो विस वेकर दूरों तो यह चला जाएगा वी सीच्वेशन वाली है है इधर इधर इदर को सैंटी दोनों की डारेक्शन सेंट तो यह हो गया है V minus Vs cos 90 इसके बाद देवो V-O इदर है और V इदर है ध्यान से sound इस तरह वह V और V इसकी opposite direction में है इदर दोनों की direction अगर opposite है तो उपर की दरबाई आएगा V plus V V plus V cos 90 की value 0 रहने वाली है यहाँ 0 खुत करेंगे so frequency बनेगी है हमारे बास में F dash is equal to F V plus V O और नीचे रहने हैंगा सिर्फ B इतनी frequency इस condition में इस observer को सुमाई उपर डढ़ी होई यह बात आपको अच्छे तरह के से याद रखते हैं जैसे कि हम अगली situation में पहुँच जाते हैं आपको समझा आई हैं लेके next situation का है मान देते हैं एक source इस तरहिए से move करना source और हमारे पास में जो observer है वो यहां standing position में है observer यहां है observer rest में हम यह वाल जोते हैं कि रुखा होगा source कैसे circular path पर move करना तो यहां से जो frequency मिकलेगी वो होगी F और जो frequency से सुनाई पढ़ने वाली है यह होगी F dash हमें देखना हैं कि F dash की रही थितनी होगी तो ध्यान दीजिए वई यह सबसे पहरा काम ज्यार है sound हमेशा source से निकलकर observer की तरफ भागए sound source से निकलकर observer की तरफ भागए sound से निकलेगी observer की तरफ जानेगी असके लीजेए यह sound की speed भी अब VS इदर है V इदर हमें VS का component V की direction में चाहिए कैसे बनाएगी देखो या यह VS हमारा इदर component इदर इदर चाहिए यह वारा इंदा 90 दिदी है यह हो जाएगा VS cos 90 VO हमारे पास में है नहीं VO की value है 0 तो आप देखो frequency रहेगी F dash is equal to F upon नीचे आने वाला है source उपर आने वाला है अब से तो देखो V इदर जा रहा है इदर और V cos 90 की इदर जा रहा है तो यह वारा इदर आएगा direction से नहीं को यह जासे V minus Vs cos 90 V 0 है तो V आप ले नहीं सकते है उपर बज़ेगा सिर्फ V तो हमारे पास है फार्मूला बज़ेगा F dash is equal to F V upon V minus Vs cos 90 Vs cos 90 है तो जाएगा 0 कोई observer center में standing position में है तो जितनी frequency यहां से निकलेगे बिल्कुल इतनी ही frequency से सुनाई पड़ेगे F dash is equal to F कोई difference नहीं हो दोनों की frequency प्रावर नहीं चलिए आगे बात करते हैं मुलोग देखें, next condition क्या है हमारे पास में अगली situation पहलों आते है next situation क्या है मान लेते हैं कि यह circular बात हम लोगों को given दिया है एक source यहां पर है source की speed of this source की speed of this observer हमारा यहां इस point पर standing position में है ठीक है मान लेते हैं कि बया observer की speed है वह है ठीक source यहां है this is the position of source observer यहां है यह angle आपको net-like परे चबाएं यहां है आपको बताना है यहां से f frequency निकलती है दोनों के बीज़ को gap कफी जादा है और इसे सुनाई पढ़ती है f dash frequency तो f dash कितनी होने बादी है हमें यह बताती है आपको आपको बताना है आपको इस अपको बताना है आपको यह बताना है अब यह अगर हम देखे हैं साउंड की डारेक्शन हमाले रहने माले है कुछ इस त्रीके से यह साउंड़ी स्प्रेड वही है यह हमारा 1 весь हो गया है real frequency f हो ग़ा है formula कैसे बनाना यह ज़रोरी काम है formula बनेगा f dash is equal to f ओके upon में क्या निवान कियाrid पर देखो, वी एसबी सामने है और वी पी सामने है मैंने आप से कहा तक अगर सेम डारेक्शन होगी तो माइनस करोगे अपन में माइनस करोगे साउंड की स्प्रिड आगे वी एसबी आगे यह हो जाएगा वी माइनस वी इस उसके बाद ओपर देखों क्या लिखने वाले है साउंड की स्प्रिड आगे ऑप्सर्वर सामने से आ रहा है दोनरों के डारेक्शन अपूजिट है जब रियरेक्टिव आप निकालेगे तो यह हो जाएगा अब वी प्लस व्यू लीजेज आप इतनी फ्रिक्वेंस लिए इस आप्जरवर्ट को सुनाई पढ़ रही होगी ठीख है यह पहली सिट्विशन है जब यह एस वाली पोजिशन पर है तो इसे इतनी फ्रिक्वेंस सुनाई पढ़ देगी अब यहीं के यहीं एक दूसरी कंडिशन हम बनाते हैं दूसरी condition देखते हैं कि क्या पर देखो जह से दूसरी condition की है कि यही source यहां से घूंकर यहां पाज़ कर दो इस वार source की तो speed है वो इस direction में है वीस ठीक है? sound में के लिए यार भी किसनी बार कि में बता चुका हूँ fix है बिल्कुल sound हमेर सा source इसे निकल कर observer की तरफ भागें यह soundly speed है ठीक है? V को हमारा किस तरफ इस direction में भी हो हमारा पा रहा है तो हमें बताना है कि इस condition में इस V वाली position में इसे कितनी frequency सुनाई पढ़ रहे होगी मैंने माना वहिया f dash f double dash पढ़ रही होगी f double dash is equal to f f real frequency source के real frequency के आए ठीक है? देखे इसके बाद अब आप देखो Vs इधर और V इधर नहीं दोनों के direction एक दूसरे की opposite है तो यहां आने वाला है V plus Vs उसके बाद V इधर है VO इधर है V और VO observer की speed तो मैं इधर से चलके रहा हूँ सामने से सामना भी है हमारी direction एक दूसरे की opposite है तो opposite direction में अगें plus आना है तो इतनी frequency के situation में इसे सुनाई पढ़ते होगी यहां इतनी frequency सुनाई पढ़े भी वोगो इतनी frequency सुनाई पढ़ेगी दियान रखना है भुदा नहीं इतनी आप लोगो एक बात को आप बहुत रखके अच्छे तरीके से पढ़कर चलिए ओके next आगे चलते हैं अब बहुत ज़्यादा नहीं बचाए हमारे पास में आप ध्यान देने इसे लेखे हम लोगोंने रेट किया कि एक multi-story building तरीके से तरीके से और हमारे पास में यहां पर एक वीकल बचिस तरीके से हम लोगोंने लेट किया यहां एक driver दुकार को चला रहा है इस तरीके से standing position में कार के ऊपर एक siren लगा होता है कुछ ऐसे siren के अंदर से sound propagate होती है ठीक है वी की spills कार की spills तो हमें देख लिए हो है वी-सी सामने जाती है सामने वाली दिवार से टकराती है टकराने के बाद में वापस आजाती है तो हमें यह बनाना है कि तकराने के बाद में तुबारा sound इसके पास लाट कर आएगी तो इसे कितनी frequency सुनाई पढ़ने माने है ठीक है ठीक है प्रॉलम बहुत ही बढ़ी आ है आयोटी जेगी 2011 के अंदर exam मुझेगी बहुत इच्छी प्रॉलम है काफी concept आफ इस प्रॉलम को लेकर clear देगा ठीक है चले हमें कुछ नहीं करना यारा हमें जो पढ़ रखा है ना उसी concept के अपाटी हम दो बहुत चलता है और कुछ नहीं करना है देखू कैसे करने वाल है so f dash is equal to f सबसे पहले बात करते हैं source की source का मतब है कि sound इसके अंतर से निकली थी देखू जब sound इसके अंतर से निकली थी car आगे आ लेगी sound यहां से निकली sound भी आगे आ लेगी car तो एक source हो गया है और V हो भी आया sound दोनों के direction का है same तो यह हो जाएगा V minus VC समझबार है आप लोग source के direction और sound के direction same direction है तो आगे इसके बाद में cliff या multi-story building से sound के टकराने के बाद sound वापस आ लेगी है लेकिन जो हमारे car है वो आप source का रूपल नहीं दर लेगी है car के अंदर जो driver बैठा होगा है वो भी car किस विर से जिर्णा होगा तो आप यह सुझिए कि पहली condition car source नहीं दिया पहली condition में car के ऊपर car की switch से बाद source का काम कर रहा है car के अंदर driver बैठा होगा है observer का काम कर रहा है तो टकराने के बाद आप देखिए driver है वो सामने जाता है सामने सामने से आ रही है दोनों के direction opposite है यह बंजा रहेगा V plus VC बड़ी बढ़ी अप्रावड होगी बहुत अच्छी प्रावबम है V sound की switch given होगी VC car की switch F real frequency है यह भी given होगी बड़े अराम से value put का क्या answer निकाल सकते हैं लेकिन focus करें सबसे पहली बात first condition में car के ऊपर silent लागा होगा है बड़ा driver बैठा हुआ है observer यह listener का काम करा दोनों के split car की split के बराबर यह कि दोनों car के साथ touch में है और car के अंदर बैठा हुआ है एक car के अंदर बैठा हुआ है तो हम लोगोंने VC VC बड़े ले लिए बड़ी अच्छी problem में आप ध्यान के तो जितनी की situations मैंने आपको सान में बताई है यह साथी की सारे डॉपलर effect को लेका है और मुझे उमीद है आपके काफी concept ने लेकर प्रियर भी हो गया हो ठीक है next आगे आने को देखे last situation है हमारे बास में मैं आपको बताता हूँ आप यह देखे यह source angle पास में और यह observer है हमारे बास में ठीक है observer जो कि move कर रहा है इस direction में view spirit से source move कर रहा है इस direction में view spirit से और जो sound propagate कर रही है वो इस direction में कर रही है with making angle of theta ठीक है माना कि real frequency यहां से f निकलती है इसे कितनी frequency सुना की पढ़े की निकलती है बड़ा इसी बहुत आसान है कुछ नहीं कर रहा है बहुत ही आसान सा काम देखो कैसे कर रहा है सबसे बहुत कर रहा है सबसे पहले है तो सबसे पहले हम v के components को draw कर रहे है यह v है यह theta है तो इधर पहले जाएगा v cos theta और इधर पहलेगा v sin theta अब आप देखे अब sound की speed यह v नहीं है sound की speed यह v cos theta है क्योंकि v cos theta v s की direction में और v o की opposite direction में है ठीक है situation क्या बनने वाली है f dash is equal to f नीची की दरफ v s की साथ हो v s सामने v cos theta भी सामने है v s minus v cos theta v s सामने v o s की opposite direction में अच्छा sound की speed के साथ देखते है v cos theta यह sound की speed का component है यह सामने v opposite direction में v cos theta plus v यह हमारे पास में situation बन जाएगी इतनी frequency निकल कर आएगी सुर्ण यह साथी condition हमारी dopper effect को लेकरती है आपको dopper effect को अच्छे तरी किसी याद करना है अब मैं आपकर दुनरीकर problem इसके उपर लेकर लेकर इसके में आपकर लेकर आप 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 सुर्ण वापस आते हैं देखिए condition के आएगी हमारे पास में यह माल जोते हैं कि एक factory है और यह सुरू पर एक silo लगाएगा ठीक है और लेकरते हैं कि यह जो box है यह एक motor cyclist है यह observer जो इस direction में move कर रहा है अब देखना है कि क्या situation real frequency F यहां से sound निगलती है कुछ इस तरीके से move करती है sound की speeder B और यह हमारे पास में observer की speeder B ठीक है source अपनी एंगा rest है factory तो चल नहीं सकती है factory की ओपर यह सारे जगा है वो rest है बताना है कि कितनी frequency से सुनाई पढ़ रही होगी कितनी frequency से सुनाई पढ़ रही होगी F' is equal to F देखो नीचे Vs आता है लेकिन Vs तो rest में है source की speed कितनी है 0 है सिर्फ sound की speed है Vs नहीं रही है जोड़ेंगे तब्ली की आएगा अब V और B O की डारेशन एक दुसरी की opposite रहाएगा V minus B O ठीक है अब बहुत जिंता आप कम्राया आदे बार बिल्कुल लही है values को करनी है आपका answer आजानेगा तो इसके साथ हमारा डॉक्लर एक का topic complete हुए है अब डॉक्लर एक के बार में लास्टॉटिक हमारे पास में आता है हम उसकी बार में लेते है लास्टॉटिक हमारा beats number of beats number of beats कैसे find out की रहेंगी important topic है especially me students के लिए important है कि कुशें सिसे पंते रहते है sound की intensity एक बार up एक बार down एक बार up एक बार down यानि sound constantly नहीं आती है sound uniformly नहीं आती है sound की speed sound की loudness fluctuation करना भी start करने है तो up और down को मिलाकर एक beat के रिजार होती है तो यह तो होगे beat की definition लेकिन number of beats को find out कैसे किया जाए मैं आपको कुछ examples बताता हूँ आपको बास नहीं है ठीक है जैसे कि आप पहला example देखे बड़े basic level से start करना student आप देखा एक source है जिसकी frequency है 200 Hz दूसरा source है ध्यान से तोड़ा जिसकी frequency है 210 Hz ठीक है हमारे पास प्लिप אות आपको बताना है number of beats produced, number of beats observe जयाती है it number of beats produced and number of beats observed एक वार मैं clear व्यापको बतातू observe का मतल यह है कि हमारा दिमाद कितनीieben के मुठाबक हमारा माइं।始 dus 12 होनी हैं जयसे पहरे सोस की Two Sud डूसे की पहने कि दीक्रणा करकें सेने कंपने करकें हैं,म्हार हमें तो हमें कि यह से जाइने करकें के बार आपको तक यह समर्णी की जाएं, जैसे पहले सोस य लिखने की az dec relação PRES. प्रिफिरेंस कितना है। यह 200 है, यह 215 है, अगर मैं calculate करूँ तो answer बनेगा, number of beats produced 15 hertz यह 15 beats पर सेकन्ड बन रही है। 15 beats पर सेकन्ड बन रही है। 15 beats पर सेकन्ड पर प्रोडिउस हो रही है। कि हमारा माइंड दस से जーड़ा बीट को अबजर्व रह सकता अगर बीट का नमटर कभी दस से ज्यादा आ गी राएगा ना तो प्रोडीूस तो आप तरी लिखेंगे अबजर्व हमीसर जिर्व लिखेंगे ठीक है कि पहली प्रारम में बीट्स को लिखें नमबर टू पर आते हैं students, नमबर टू एक क्या है, हमारे पास में पहली wave हमें देर रखी है, a sin 100 pi p, okay, second नमें देर रखी है, y2 is equal to a sin 210 pi p, ठीक है, एक दो wave हमें लोग को देर रखी है, दोनों wave आता super impulse होती है, कुछ इस तरीके से, एक wave इधर से आती है, एक wave इधर से आती है, super impulse होती है, number of beat produced और number of beat observed बताना है कितना हो, ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि number of beat produced कितने हिने मती है, देखो, पहले वाली की frequency लिखाते है, ध्यान से लिखा, यहाँ टी के साम ने लिखा रहता है, इसे हम बोलता है students omega, यह omega की benefit, omega 1 is equal to 100 pi, omega 1 को मैं लिख सकता हूँ, 2 pi f1, pi से pi cancel out, f1 is equal to 50 hertz, frequency आगे 50 hertz, यदि f1 ही value calculate होगी मेरे पास में, 50 hertz, ठीक है, okay, so second पे हम लोग आते हैं, देखें, यहाँ लिखा है 210 pi, यानि यह omega 2 की value है, omega 2 is equal to 210 pi, omega 2 को मैं लिख सकता हूँ, 2 pi f2, 200 pi, 210 pi, cancel out, so f2 is equal to 105 hertz, समझभाने नहीं के लिखा है, f2 की value अभी 105 hertz, यानि पहली frequency हमारे पास में 50 है, और दूसरी frequency हमारे पास में 150 hertz है, 105 hertz है, स्वाई, number of beats produced बतानी है, इतनी है, बड़ा पास आने है, दोनों frequency का difference बड़ा हो, एक 50 है, एक 105 है, minus करें इतना है का, 55 beats per second, अभी क्या बताए मैंने आपको, हमारा मेंट कितनी beats को observe कर सकता है, maximum 10, यहां कितना है, 55 कर पाएगा, तो बहुत नहीं कर पाएगा, so number of beats observe, number of beats observe is equal to 0, number of beats produce, यानि आप भी समझें कि 55 times sound उपर नीचे, उपर नीचे, 55 times हमारी तो sound की वे बेव फ्लक्चुएट करेंगे, अब 55 बार अगर एक सटेनमी sound फ्लक्चुएट करेंगे बहिया, हम कभी भी observe नी कर पाएगे याद, so number of beat observe, 55, number of beat produce 55, number of beat observe, 0, maximums, टीके, ओके, यह दो beats की पाएगा, next, tuning fork, हमारे पास में, tuning fork है A, ठीक है, हमारे पास में, दूसरा tuning fork है B, बहुत ही जबरदस्ट प्रॉब्लम है, आपको बजा है बसका करने में, आपको इक मैं आपांसाइट सीखने की नहीं में लेका, देहां से, tuning fork A, tuning fork B, माना कि tuning fork A की तो frequency है, वो 50 hertz है, जब दोनों के अंदर से निकलने वाली sound है, यहां से जो sound निकलती है, और यहां से जो sound निकलती है, आपस में super impulse होती है, तो इक मिलती है, 4 beat per second, 4 beat per second, ठीक है, अगें, यह वाना tuning fork, frequency है, 250 hertz, इस बार frequency है, 2 minutes, 250 hertz, यह B वाला है, एक हमने B वाला का हमने 14 जी correction की, हमने correction दिये कि B के ऊपर हमने थोड़ा सा wax लगा दिया है, wax, हमने B के ऊपर थोड़ा wax लगा दिया, अब हम लोग को मिल रही है, 6 beat per second, wax लगाने के पार, 6 beat per second मिल रही है, तो question मना, what is the real frequency of B, B के real frequency क्या है, पहले कि यह जानी थे कि question आप समझ पाई या नहीं पाई, यह sound को produce करने वाले device है, इसका नाम है tuning fork, इसकी frequency 250 hertz, यह दूसरी tuning fork है, हम इसकी frequency नहीं पता है, जब दोनों आपस में super impulse कर रही है, तो इतनी beat मिल रही है, 4 beat per second, A वाली को SAB रखा, B वाली के ओपर थोड़ा wax लगाते हैं, तो देखते हैं कि wax लगाने के बाद में, हम लोगों को 6 beat per second मिल रही है, ठीक है, तो देखते हैं हम लोग कि B वाली की real frequency क्या है, तो पहले आप ध्यान दीने हैं, अगर फर्स्ट वाली situation में, हमें 4 beat per second रही है, तो देखते हैं क्या हो सकता है, वीट क्या होती है, दोनों frequency के difference है, वीट क्या होती है, अगर में इसके उपर wax करते हैं, तो इसका मोटापा पढ़िया, अब मोटापा का बढ़ा है, तो पहले यह ऐसे चक्कर लवारा था, अभी ऐसे चक्कर लवारा था, यानि wax लगाने के बाद, definitely इसकी frequency घट लाती है, क्या हो जानी है, घट जाने है, अगर देखते हैं क्या है, तो अभी हम लोग देखते हैं, कि बीट मिल जितने हैं, 6 बीट पर सेक्ड मिल रियल frequency 250 है, wax लगाने के बाद इसकी frequency क्या होगी, 250 में 6 एड़ करो, क्या तो 256 होगी, समाद रहे है, स्कुल्ट, क्या तो 256 होगी, या 250 में से 6 मानिकस करेंगे, 244 हर्ड्स होगी, क्या तो कितनी होगी या इतनी होगी, ज्यान दिलेख, क्या तो 256 होने है, 244 होने है, अब आप एक बाद देखे, मान लेते हैं कि इसकी real frequency 254 थी, ज्यान लेते हैं कि इसकी real frequency 254 थी, ज्यान लगाने के बाद अब कितनी होगी है, 256, ज्यान दो सकता है, अब ही नहीं सकता है, ज्यान दो सकता है, यहां frequency कितनी है, 246, ठीक है, रेक्स लगान ले बाद किती होगी है, 244, डिक्रीज होगी है, यह दा डिक्रीज, तो correct answer is 246 हर्स, यानि tuning fork भी तो correct frequency है और 246 हर्स है, ठीक है, एक और और आप इसकी जैसे बनाते हैं, आपको समय आएगे, देखे, जैसे कि एक tuning fork है हमारे बाक्स में A, इसकी frequency for example 100 हर्स है, दूसरा tuning fork है B, इसकी जो frequency वो हमें पता नहीं है, हमने माल जा कि हमें मिल रही है, दो B पर से, A वाले के साथ हमने कोई छेड़चाड नहीं की, पहले की frequency 100 हर्स थी, अभी frequency 100 हर्स है, अब या B वाले के साथ हमने जरूर छेड़चाड की है, B वाले के ऊपर हमने थूड़ा सा wax लगा दिया है, अब या wax लगा तो क्या हुआ, वेक्स लगा तो इसका मोटापा बढ़ा, यह मोटा हो गया, और अगर यह मोटा हो गया, तो इसकी frequency definitely कम होगी, क्या होगी, कम, तो हमें देखना है कि कि इसमें frequency कम होगी, उसमें यह कहा, कि भाईया, ऐसा आ है कि मोटापा पढ़ने के बार, यानि ऐसी situation में पहुंच ने के अगरा होगी, so, B वाले की क्या-क्या frequency possible हो सकती है, यह हमें देखने है, यह 100 है, यह 2 है, अरे भाईया, क्या तो 100 में 2 हैड कर दो, एक बाद भाद माइनस कर दो, क्या तो 102 हर्ड्स होगी, यह 98 हर्ड्स होगी, 100 होगी यह 98 होगी, एक बाद जोड दिया, एक बाद माइनस कर दो अरे यह 9 होगी, दो आरे गां, क्या तो 102 होगी है 98, ओक नेक्स अग नीच आ है, वैक्स व्राइनस महारी होगी होगी, 100 एक बाद या पिद्व पाल सब दो, 95 होगी मैं अगर मादू कि रील फ्रिक्वेंसी 102 तो वेक्स दनाने की बात कित्नी होई है? 105 वही आप मोटापा बढ़ा तो कैसे ज़्यादे चंदी चक्कर वालेगा नहीं माने चाहिए अगर इसका वेट बढ़ गया अगर मैं चाहिएक अगर की टना होई है 95 approaching चे का होई है है? हो फ्रिक्वेंसीटा करीं से 98 वेक्स लगाने में से तहले और वेक्स लगने के बात कैसे 95 हर्टस इस तरीके से हमसे हमें इसको solve करना है students, यह हमारी beards की problem है, आगे से हम लोगों को यह बात अच्छे तरीके से याद रहने हैं कि beards और कुछ नहीं है, number of beards is equal to change in frequency, f2 minus के f1, यह बात आपको अच्छे तरीके से याद रहने हैं, और कुछ नहीं है, ठीक है, students तो आज हमने बात की, doppler effect की और beards की, ठ ठीक है, तो almost हमारा wave का काम complete हो गया है, और अगली class हमारी next genical की class है, उसमें हम लोग start करने वाले है, simple harmonic motion, ठीक है, simple harmonic motion हमारे लिए एक बड़ा important chapter है ठीक हो, और बहुत आसान भी है, अगर आपको ध्यान से समझ के चलेंगे बड़ा easy है, बहुत आसानी से आप लोगों से कि दो दिन आपनी class YouTube पर ही चलेगी, ठीक है, आप YouTube के ऊबर थुटी से problem हो सकता है कि आप लोगों को हो, लेकिन उसके बाद में सब काम heavy chore हो जाएगा, after two days हम आपको shift कर देंगे अपने platform के ऊपर, वहां महुत अच्छी से, आपकी smooth ली class चलेगी, DPPs भी आपको महां पर मिले करें, office में contact करें, या आप registration fee to fees है, वो वहां PTM या नुगरपी के जर्देए भी हम लोगों को भी सकते हैं, ठीक है, thank you